ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों 50 साल बाद बनने जा रहा है लक्ष्मी नारायण और बुद्धादित्य राजयोग। नौ राशि वालों को मिलेगी अपार सफलता, पद प्रतिष्ठा और पुत्र की होगी प्राप्ति। काफी समय के बाद में बहुत ही अच्छा योग बनने जा रहा है। ज्योतिष संसार बुध ग्रह ने 9 अप्रैल को वक्री अवस्था में मीन राशि में प्रवेश कर लिया है और मीन राशि में पहुंचते ही बुध ग्रह की सूर्य और शुक्र देव के साथ युति बन गई है। वही आपको बता दें कि मीन राशि में शुक्र और बुध ग्रह की युति से लक्ष्मी नारायण राजयोग तो सूर्य और बुध की युति से सूर्य बुध आदित्य राजयोग का निर्माण हो रहा है। यह राजयोग एक साथ कई साल बाद बन रहे हैं। ऐसे में इन राजयोगों के प्रभाव से कुछ राशियों की किस्मत बदलने वाली है। साथ ही धन दौलत में अपार बढ़ोतरी हो सकती है। साथ ही 14 मई से सूर्य का बहुत ही अच्छा गुरु और शुक्र के साथ में शुभ सहयोग बन रहा है। यानी लगभग 3-4 महीने ऐसे योग बन रहे हैं जिन राशियों की अब तक किस्मत साथ नहीं दे रही थी या जिन राशियों को लाभ नहीं मिल पा रहा था, उन राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। पुत्र धन की मनोकामना पूरी होगी। पहली है मेष राशि। आप लोगों के लिए लक्ष्मी नारायण और बुद्धादित्य राजयोग लाभकारी साबित होगा। इस समय कैरियर के मोर्चे पर आपको अच्छी सफलता मिलेगी। पुत्र का योग बनेगा। व्यापार में आपका दायरा बढ़ेगा। आपकी इच्छाएं पूरी होंगी। इस दौरान आप कोई नया कार्य शुरू कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में आपको विशेष सफलता मिलेगी और मान सम्मान व प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। वृषभ राशि, लक्ष्मी नारायण और बुध आदित्य राजयोग का बनना वृषभ राशि जातकों के लिए बेहद ही शुभ होगा। इस समय आपकी आय में जबरदस्त बढ़ोतरी होगी। साथ ही आय के नए नए स्रोत बनेंगे। वही इस दौरान आपको निवेश में अच्छा लाभ मिलेगा। अगर आप निवेश वगैरह करते हैं अच्छा लाभ मिलेगा और पुत्र धन प्राप्ति के बहुत ही अच्छे योग आपके शुरू हो चुके हैं। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है सिंह राशि। बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है सिंह राशि। सिंह राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा और आपकी मनोकामना पूरी होगी। आपके लिए यह योग लाभकारी साबित होगा। उसके बाद में कन्या राशि। कन्या राशि का योग बहुत ही अच्छा बना हुआ है। आपके सभी कार्य बनेंगे। पुत्र धन का योग है। व्यापार अच्छा चलेगा। हर प्रकार के कार्य बनेंगे। उसके बाद में आपकी वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि, ये राशियां हैं जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। आने वाले समय में बहुत बड़े लाभ आपको मिलने वाले हैं और शुभ समय की शुरुआत आपकी हो चुकी है। अगला महीना आपके लिए और ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। ओम नमः शिवाय।